साले हथकड़ी खुली नहीं और शुरू हो गई रंगबाजी। हाँ,
शक्ल देखकर चार्जशीट बनाने लग गई आजकल पुलिस।
शक्ल नहीं अकड़ देख के।
दोस्तों आपका Filmi Media चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Ajay Devgan और Tabu स्टारर फिल्म भोला के तेरहवें दिन के box office collection के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर आप Filmi Media चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के box office report जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों वीडियो को स्किप न करें, वीडियो को अंत तक देखें। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि Ajay Devgan और Tabu स्टारर ये फिल्म तीस मार्च से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। इस मूवी में Ajay Devgan और Tabu के अलावा संजय मिश्रा, दीपक डोबरियाल और अमाला पाल भी मुख्य भूमिका में हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि इस मूवी को इंडिया में लगभग चार हजार स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। दोस्तों आपको बता दूं कि ये एक एक्शन थ्रिलर मूवी है। इस मूवी का निर्देशन Ajay Devgan ने की है। bholaa movie की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट लगभग सौ करोड़ रुपए बताया जा रहा है। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो Ajay Devgan की फिल्म भोला का कलेक्शन IPL की वजह से काफी ज्यादा प्रभावित हो रही है। IPL की वजह से Ajay Devgan और Tabu की फिल्म भोला के इवनिंग और नाइट के कलेक्शन में गिरावट आ जाती है, जिसका सीधा असर फिल्म के कलेक्शन पर पड़ रहा है। इसके बावजूद Ajay Devgan और Tabu की फिल्म box office पर जबरदस्त प्रदर्शन कर रही है। लोगों को Ajay Devgan और Tabu की यह फिल्म खूब पसंद आ रही है। दोस्तों आपको बता दूं कि ये मूवी पहले दिन box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए ग्यारह करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी। अगर बात करें इस मूवी के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो यह मूवी पहले वीक में box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए उनसठ करोड़ अट्ठानवे लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। वहीं अगर बात करें bholaa movie के दूसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो ये मूवी नौवें दिन यानी रिलीज के दूसरे शुक्रवार को box office पर तीन करोड़ इक्यावन लाख रुपए का कलेक्शन किया था, जबकि इस मूवी के दसवें दिन के कलेक्शन में जबरदस्त उछाल आया और यह मूवी दसवें दिन यानी शनिवार को box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही थी। अगर बात करें इस मूवी के ग्यारहवें दिन यानी रविवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो bholaa movie ग्यारहवें दिन यानी रविवार को box office पर शानदार प्रदर्शन करते हुए चार करोड़ नब्बे लाख रुपए का कलेक्शन किया था, जबकि यह मूवी बारहवें दिन यानी सोमवार को box office पर लगभग एक करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। दोस्तों इस तरह से bholaa movie के अब तक के बारह दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन तिहत्तर करोड़ उनासी लाख रुपए हो गया है, जबकि इस मूवी का पहले बारह दिनों का इंडिया ग्रास कलेक्शन छियासी करोड़ सत्तर लाख रुपए हो चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के अब तक के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में तो bholaa movie का अब तक का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन अठानवे करोड़ रुपए हो गया है। वहीं अगर ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो ये मूवी ओवरसीज मार्केट में अब तक ग्यारह करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। अगर बात करें इस मूवी के तेरहवें दिन यानी रिलीज के दूसरे मंगलवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह मूवी तेरहवें दिन यानी मंगलवार को box office पर लगभग एक करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इस तरह से bholaa movie के अब तक के कलेक्शन में आज यानी तेरहवें दिन का कलेक्शन जोड़ दिया जाए तो इस मूवी का अब तक का तेरह दिनों का टोटल नेट कलेक्शन पचहत्तर करोड़ बीस लाख रुपए हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फिल्मों के box office report जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।